अगर आप कहीं पे भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपको अच्छा रिटर्न मिलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपका जो मेहनत से कमाया हुआ पैसा है, अगर आपको उस पर अच्छा रिटर्न नहीं मिलता है तो आपका पैसा इन्वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप 10 साल में 1 करोड़ रुपया बना सकते हैं, यानी कि जो भी आपका इन्वेस्ट किया हुआ पैसा होगा वो आपका 10 साल में कैसे 1 करोड़ में कन्वर्ट हो जाएगा। मार्केट में बहुत सारे शेयर ऐसे हैं जो आपके अमाउंट पे 20 से 25% तक का रिटर्न देते हैं, जैसे आईसीआईसीआई हो गया, आदित्य बिरला ग्रुप हो गया, निपॉन हो गया। इस तरह के कुछ शेयर्स हैं जो अभी तक ग्राहकों को 20 से 25% तक का रिटर्न दे रहे हैं। तो चलिए अब मान लेते हैं कि अगर आप किसी भी SIP में इन्वेस्ट करते हैं या फिर किसी भी अच्छे शेयर में इन्वेस्ट करते हैं, तो मान लेते हैं कि आप हर महीने 28,000 यानी कि 28,000 रुपए उस शेयर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, यानी कि आपने जो SIP ले रखी है उसमें आप हर महीने 28,000 रुपए इन्वेस्ट करते हैं और उस पे आपको 25% नहीं, हम 20% का इंटरेस्ट मान के चलते हैं, उसमें आपको 20% का इंटरेस्ट मिलता है और ये कंडीशन आप लगातार 10 साल तक चला रहे हैं, तो आप यहां पे इन्वेस्ट करेंगे लगभग तैंतीस लाख दस हजार रुपए। लेकिन यहां आपको 20% के रिटर्न से आपको जो इंटरेस्ट रेट मिलेगा वो तिहत्तर लाख छियालीस हजार रुपए के लगभग होगा, यानी कि आपका जो इंटरेस्ट अमाउंट होगा वो तिहत्तर लाख छियालीस हजार रुपए होगा। तो इस तरीके से आप सिर्फ 10 साल में 33 लाख रुपए जमा करके 1 करोड़ 7 लाख रुपए बना सकते हैं। यहां पे हम सिर्फ इतना भी मान लेते हैं कि शेयर मार्केट कभी-कभी ऊपर भी जाता है और कभी-कभी नीचे भी जाता है, लेकिन SIP में एक नॉर्मल अमाउंट हमेशा बना रहता है। अगर आप SIP में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको अच्छा रिटर्न मिलने के 99% चांसेस होते हैं। तो चलिए अब ये जान लेते हैं कि अगर आप 20% का रिटर्न ना लेके 12% का रिटर्न ले रहे हैं, यानी कि अब आपको 12% का रिटर्न हर साल मिल रहा है, तो उस हिसाब से अगर आप 44,000 रुपए हर महीने जमा करते हैं और ये तरीका आप लगातार 10 साल तक चलाते हैं तो आपका जो जमा अमाउंट होगा वो लगभग 52 लाख रुपए होगा और आपको इस पे जो इंटरेस्ट मिलेगा लगभग उनचास लाख रुपए मिलने वाला है। यानी कि यहां पे भी आप 1 करोड़ से ज्यादा का पैसा कमाने वाले हैं। यहां पे आप सिर्फ और सिर्फ 10 साल में 1 करोड़ 2 लाख रुपए कमा सकते हैं। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं SIP एक छोटे-छोटे अमाउंट को बड़ा अमाउंट बना देता है, क्योंकि इसमें कंपाउंडिंग इंटरेस्ट का बहुत बड़ा रोल होता है। यहां पर आपका जो छोटा-छोटा अमाउंट है वो कंपाउंडिंग इंटरेस्ट से करोड़ों में कन्वर्ट हो जाता है। उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ टाइम देने की जरूरत होती है। अब दोस्तों एक काम की बात, अगर आप किसी भी पॉलिसी या फिर किसी भी शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं तो ये चैनल आपको कभी भी ये गाइड नहीं करता कि आप डायरेक्टली किसी भी स्कीम में पैसा लगाएं।
हम आपको हमेशा कहते हैं कि किसी भी स्कीम में पैसा लगाने से पहले आप उसकी पूरी तरह जांच कर लें, पूरी तरह छानबीन कर लें। अगर आप संतुष्ट होते हैं, अगर आपको लगता है कि मुझे इस स्कीम में पैसा लगाना चाहिए, ये स्कीम मेरे लिए बिल्कुल सुरक्षित है और आगे मेरे लिए ये स्कीम फायदा देने वाली है, या फिर मेरे लिए इस स्कीम में अच्छा रिटर्न मिल सकता है, तब आप उस स्कीम में पैसा लगा सकते हैं। आप कहीं भी पैसा लगाने से पहले एक बार अपनी संतुष्टि जरूर कर लें, क्योंकि ये चैनल आपको सिर्फ अच्छे-अच्छे स्कीम्स लेके आता है, अच्छे-अच्छे आइडिया लेके आता है, ताकि कल को आपका भविष्य अच्छा बन सके, आप फ्यूचर में अच्छा पैसा गेन कर सकें और अपने बच्चों को अच्छा फ्यूचर दे सकें। इसलिए आपको हमेशा कहा जाता है कि आप जब भी कहीं पैसा लगाएं तो उससे पहले आप अपनी पूरी छानबीन कर लें, तभी आप कहीं पैसा लगाएं।